Hello friends, welcome to all of you. मैं प्रशांत चौबे आप सभी का स्वागत करता हूं Gs By Prashant में। तो आज हम एक फिर नए टॉपिक पर आए हैं कि आरोग्य सेतु ऐप क्या है। तो आपके मोबाइल में मैसेज आया होगा आरोग्य सेतु ऐप से जुड़ा हुआ, तो क्या है उसको कवर करते हैं, क्योंकि जीएस के पॉइंट पॉइंट ऑफ व्यू से और जो करंट के सेक्शन है उससे जुड़ा ये है, तो थोड़ा सा इसको हम पढ़ाई की दृष्टि से देखेंगे, ना कि किसी और नज़रिए से। तो आरोग्य सेतु ऐप क्या है, तो चर्चा में मैंने लिख दिया है कि चर्चा में है भाई। तो कोविड-19 से निपटने के लिए भारत सरकार द्वारा किया गया एक प्रयास है, ठीक है। और हाल ही में जो है केंद्र सरकार ने जो है कोविड-19 के मामलों को ट्रैक करने के लिए आरोग्य सेतु नाम का एक जो है ऐप लॉन्च किया, ठीक। अब इसके क्या बेनिफिट्स हैं उसके थोड़ा सा देख लेते हैं कि वो क्या पॉइंट ऑफ व्यू है जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो आरोग्य सेतु ऐप को जो है जो है बना जो बनाया गया है वो सार्वजनिक और निजी क्षेत्र की साझेदारी के जरिए इसको तैयार किया गया है, ठीक है। दूसरा, ये जो है गूगल प्ले स्टोर पर लॉन्च किया गया है, ये क्वेश्चन ही आ जाएगा। अब तीसरा जो इसका पॉइंट है वो है जो कोविड-19 जो कोरोना वायरस से जुड़े हुए संस्कृत जो संक्रमित व्यक्ति हैं उनके उपायों से संबंधित ये जानकारी आपको प्रोवाइड करेगा, ठीक। और कितनी भाषाओं में ये उपलब्ध है, तो टोटल ग्यारह भाषाओं में ये, ये उपलब्ध है। और इसमें एक पॉइंट देखें तो यह जो है इसमें सभी राज्यों के जो है हेल्पलाइन नंबर उपलब्ध रहेंगे, ताकि आप उनको अगर किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो आप उनको उन नंबरों पर जानकारी दे सकते हैं या मदद ले सकते हैं, ठीक है। और इसका जो है इसमें ब्लूटूथ तकनीक, एल्गोरिदम, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी प्रयोग किया गया है, ठीक। तो ये एक पॉइंट और थे। अब इसका जो है मतलब क्या है थोड़ा सा देखें तो किसी व्यक्ति को में अगर कोरोना वायरस के जोखिम का अंदाज़ा लगता है, ठीक है, तो उस व्यक्ति को जो है उसके आधार पर इससे ट्रैक किया जाएगा, ठीक है, और वहीं से जो है इसके जोखिम का आकलन किया जाएगा। अगर कुछ मापदंडों के आधार पर संक्रमण संक्रमण का समझ में आता है बातचीत के जरिए, ठीक है, तो उससे उनको खोजा जाएगा और यह देखा जाएगा कि उनमें क्या वो लक्षण हैं, ठीक है। अब देखिए अब क्या होगा कि इसका जो है प्रयोग किस किस प्रकार से किया जाएगा। तो अगर किसी के फ़ोन में जो है आरोग्य ऐप लॉन्च है, ठीक है, दूसरे के फ़ोन में भी है, तो वो दोनों फ़ोन एक दूसरे को ये बताएंगे कि इस व्यक्ति में भी जो है आरोग्य सेतु ऐप लॉन्च है। कि अब थोड़ा सा देख लेते हैं और एक पॉइंट कि अगर कोई व्यक्ति कोविड-19 से जो है जो है सकारात्मक व्यक्ति के संपर्क में आता है, यानी किसी को है और कोई उससे मतलब सही है जो नहीं पेशेंट है उसका, ठीक है, तो यह जो है ऐप उसको संदेश भेजेगा, ठीक है, और वह जो है उसको अपने ख्याल रखने के बारे में एक जानकारी देगा कि आप इन इन उपायों को करिए ताकि उससे जो है आपको मदद मिल सके, ठीक है। एप्लीकेशन का उद्देश्य जो है वो जोखिम की गणना करना है, सीधा सा, ठीक। अब एक चीज़ हुआ, अब थोड़ा सा देख लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक और सूचना जो प्रौद्योगिकी के मंत्रालय है उसके अनुसार जो है इनका ये मानना है कि ऐप जो है अपने उपयोगकर्ताओं तथा अन्य लोगों को के जो संपर्क है उसको ट्रैक करेगा और किसी उपयोगकर्ता को किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में होने के संदेह की स्थिति में जो संबंधित अधिकारी इससे जुड़े हुए हैं उसको सतर्क करेगा, ठीक है। और कोविड-19 के जो संक्रमण का प्रसार है, ठीक है, उससे लोगों को अलग रखने में इससे मदद मिलेगी, ठीक है। तो ये तो पॉइंट ऑफ व्यू हुए इसके ऐप से जुड़े हुए, लेकिन जो है जैसे ही इस इसमें ये चीज़ें लॉन्च हुई तो कुछ चिंताएँ शुरू हुई। जो विशेषज्ञ थे उनको चिंताएँ शुरू हुई कि गोपनीयता संबंधी चिंता, निजता संबंधी आधिकारिक चिंता। तो इस ऐप को लेकर विशेषज्ञों में निजता निजता संबंधी जो थी वो चिंता जाहिर की गई। हालाँकि सरकार के अनुसार व्यक्तियों की गोपनीयता, लोगों का जो डेटा है उनके फ़ोन में ही यह कहा गया कि उनके लोकल स्टोरेज डिवाइस में सुरक्षित रहेगा और उसका प्रयोग जो है उपयोगकर्ता जो है किसी व्यक्ति के संपर्क में आएगा तब उसका उपयोग किया जाएगा और यह देखा जाएगा कि क्या व्यक्ति पॉजिटिव है, क्या निगेटिव है, है कि नहीं पेशेंट है, उसको लेकर किया जाएगा, ठीक है। अब प्रश्न उठता है क्या डाटा नष्ट कर दिया जाएगा? तो इस प्रकार से जो है अभी तक सरकार ने इसके तरफ से कोई आश्वासन नहीं दिया है कि नहीं डाटा नष्ट किया जाएगा कि रखा जाएगा, ठीक है। इसके ऊपर सरकार इस पर कुछ अभी तक बताई नहीं है। अब थोड़ा सा जाते हैं निजता संबंधी जो अधिकारों की चिंता हो रही है उसको लेकर क्या है। तो इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस के जरिए जो है जो भी डाटा एकत्रित किया जाएगा उसका प्रयोग किया जो किया जा रहा है उसमें निजता संबंधी अधिकारों का हनन होने की भी संभावना जो विशेषज्ञ मान रहे हैं। उनका मानना है कि सर्वोच्च न्यायालय का जो आदेश है कि उसका भी उल्लंघन होगा कि जिसमें जो है निजता के अधिकारों से संबंधित जो अधिकार दिए गए हैं उसको बताया जा रहा है कि भाई यहाँ पे आप दुरुपयोग कर सकते हैं। और यह भी तर्क दिया जा रहा है कि जिस जिस तरह से आधार नंबर एक सर्विलांस सिस्टम बन गया है, वैसे ही कोरोना वायरस से जुड़े एप्लीकेशन में भी लोगों का डाटा लिया जा रहा है, जिससे उनमें स्वास्थ्य संबंधी जो डेटा हैं उनको और उनकी जो निजी जानकारियाँ हैं वो भी शामिल हैं। तो अभी यह सुनिश्चित नहीं किया गया है कि किस प्रकार से जो है इसका उपयोग किया जाएगा। तो हालाँकि अभी कुल मिला के यही है। तो मेरा मुख्य उद्देश्य बताने का यही था कि आप इसका प्रयोग परीक्षा में अगर आता है तो किस प्रकार से करेंगे और वो कौन-कौन से पॉइंट ऑफ व्यू होंगे जिन पर आपको इन प्रश्नों को हल करना रहेगा अगर ये चीज़ें आती हैं तो। तो अभी के लिए धन्यवाद। और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ताकि और भी अच्छे अच्छे करेंट्स का टॉपिक मैं लेकर आता रहूँ। तो धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।